हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
Ashok Leyland Limited ये हिंदुजा ग्रुप की कंपनी है जो कि डोमेस्टिक मीडियम और हैवी कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट में है। आपने डीटीसी की बस देखी होंगी, रोड पर चलते ट्रक्स देखे होंगे इस कंपनी के कहीं ना कहीं। Share का करंट प्राइस 116, बुक वैल्यू 24.8, जबकि स्टॉक 4.68 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। रिसेंटली आए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स में कंपनी को 14 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। वहीं जून और सितंबर एंड में लॉस का रीजन कोविड और लॉकडाउन भी था। कौन इस कंपनी के प्रोडक्ट्स को खरीदता उस टाइम? वैसे ईयर टू ईयर की बात हो या फिर क्वार्टर टू क्वार्टर की, प्रॉफिट कंसिस्टेंट रहा है। Share होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग 51.54 परसेंट, लेकिन pledge as percentage of promoter share 10.88 percent, वहीं पब्लिक की 14.33 परसेंट होल्डिंग्स देखने को मिली। फाइनेंशियल पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स में शैक्रोडर इंटरनेशनल फंड की 1.83 परसेंट और प्लेटिनम इंटरनेशनल फंड की 1.74 परसेंट होल्डिंग्स हैं। दूसरी ओर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स में निप्पॉन लाइफ की 3.47 परसेंट, मिराई एसेट फंड की 2.61 परसेंट और एलआईसी ऑफ इंडिया की 1.46 परसेंट होल्डिंग्स हैं। कंपनी पर debt 16,737 crore, free cash flow minus nine forty crore, annual profit 337 crore. वैसे इस कंपनी को हम कहीं से भी डेट फ्री कंसिडर नहीं कर सकते। 52 वीक रेंज में Share लो 33.70 और हाई 138.90 रहा। Return on capital employed 8.85 percent, return on equity 4.25 percent और earning per share minus one point seven zero. Company का 42.59 percent healthy dividend pay out maintain है, लेकिन सेल्स ग्रोथ कुछ अच्छी नहीं रही। फ्यूचर में हो सकता है कंपनी को स्क्रैप पॉलिसी का फायदा मिले, क्योंकि हमारे यूनियन मिनिस्टर जी ने रिसेंट स्क्रैप पॉलिसी की अनाउंसमेंट की है। कुछ और अनाउंसमेंट आए स्क्रैप पॉलिसी को लेकर तो बेनिफिट हो सकता है। बाकी आप हर उस Share पर बारीकी से नज़र बनाए रखें जहां आपकी इन्वेस्टमेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.